Hello everyone, I welcome you in visionlok. Today I will start a new topic, eight puzzle problem. हमने लास्ट क्लास में देखा था कि जो भी कोई एजेंट होगा या एटॉमिक एजेंट होगा वो किस किस इनपुट के ऊपर फोकस रहेगा, क्या क्या उसका आउटपुट होगा। तो हमने देखा था क्या क्या उसके इनपुट क्राइटेरिया होंगे, उसको हम एप्लीकेबल करा के देखेंगे। यहाँ पर एक एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे हम। हमारा एग्जाम्पल आता है 8 puzzle problem. तो 8 puzzle problem without heuristic. तो हम यहाँ पर दो मेथड दे सकते हैं, या तो विद Heuristic और विदाउट Heuristic. मतलब यहाँ पर विदाउट Heuristic की जब हम बात करेंगे, इसका मतलब क्या है, that is a blind search. Blind search method यहाँ पर हम इसका यूज करेंगे और जो हमारा एप्लीकेबल होगा वो होगा ब्रेथ फर्स्ट सर्च। ठीक है, तो हम यहाँ पे सबसे पहले स्टेट देखते हैं। तो स्टेट क्या होगा, लोकेशन ऑफ ब्लॉक। जो हमारे ब्लॉक है इनकी लोकेशन क्या है, कौन सा नंबर किस ब्लॉक में हमारे अवेलेबल है। अगली चीज एक्शन, जो एजेंट है हमारा क्या एक्शन ले सकता है। अब एजेंट जो है अपने जो उसका क्या था, ब्लैंक ब्लॉक था, ब्लैंक ब्लॉक को कहाँ कहाँ चला सकता है, उसके पास पॉसिबिलिटी है कि वो लेफ्ट मूव करा दे, राइट मूव करा सकता है, डाउन जा सकता है या अप जा सकता है। ये उसके पास अलग अलग पॉसिबिलिटी आती है हमारी। अब स्टार्ट स्टेट, उसने किस स्टेट से स्टार्ट किया, यहाँ से हम बात करते हैं, तो that is our start state और हमारा गोल स्टेट की फाइनल हमें इस गोल पर पहुंचना है। जो हमारा स्टेट रहेगा, जो हमारे लोकेशन और ब्लॉक का स्टेट रहेगा वो ये रहेगा, मतलब जो नंबर रहेंगे वो इसके अकॉर्डिंग हमारे अलग अलग ब्लॉक में अपने एग्जिस्ट रहेंगे, एग्जिस्ट करेंगे। तो स्टार्ट स्टेट से गोल स्टेट पे पहुंचना है कि तो हमें इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, तो उसके लिए हम देखते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं स्टार्ट स्टेट। तो स्टार्ट स्टेट में हम देखेंगे, हम 8 puzzle problem solve करेंगे। सबसे पहले हम मैं मेथड अप्लाई करूंगा blind search, blind search method, और इसके बाद में हम देखेंगे Heuristic मेथड सर्च। तो ब्लाइंड सर्च मेथड में अप्लाई करूंगा तो सबसे पहले हम देखते हैं ये हमारा स्टार्ट स्टेट है। स्टार्ट स्टेट को हम गोल स्टेट लेके जाना है, तो हमारे पास एक्शन है कि इसको जो ब्लैंक ब्लॉक है उसको हम लेफ्ट राइट या अप एंड डाउन चला सकते हैं। अगली चीज, दूसरी चीज हमारी कॉस्ट देखते हैं, हमारी कॉस्ट क्या होगी। कॉस्ट होगी 1 पर मूव, एक मूव करने पर जो कॉस्ट होगी वो 1 होगी। और हमारा मतलब क्या है, कब हम बोलेंगे ऑप्टिमल सॉल्यूशन है कि जब हमारी मिनिमम कॉस्ट आएगी। तो हम चाहेंगे स्टार्ट स्टेट से गोल स्टेट पर जब हम पहुंचे विद मिनिमम कॉस्ट, ठीक है, मतलब शॉर्टेस्ट पाथ जो हम देखेंगे वो क्या होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमने इसको चलना स्टार्ट किया, तो सबसे पहले हम यूज करते हैं, पहले हमारा लेवल आता है कि हमने इसको क्या चलाया, हमने इसको मूव कराते हैं हम इसको राइट साइड में, क्योंकि लेफ्ट साइड में हम करा नहीं सकते, लेफ्ट साइड में पॉसिबिलिटी है, तो यहाँ पर हमें तीन पॉसिबिलिटी दिखाई देती हैं। तो या तो इसको हम राइट साइड करा सकते हैं या उसको हम किसी अदर डायरेक्शन में करा सकते हैं।
हम इसे देखते हैं, स्टार्ट कराते हैं इसे। तो इसको हम क्या करेंगे, राइट डायरेक्शन में हम चलाएंगे। इस डायरेक्शन में जैसे ही चलेगा फोर की तरफ चलना स्टार्ट करेगा, तो इसने हमने इस डायरेक्शन में चला तो क्या हो गया, फोर इसकी जगह आ गया, फोर हमारे यहाँ पर आ गया। हमने इसको अप चलाया तो हमारा वन इसकी पोजीशन पहुंच गया, और दूसरी चीज़ हमने डाउन चलाया तो सेवन इसकी पोजीशन पर आ गया। ठीक है, तो ये हमारे तीन डायरेक्शन हो गई इसके। ठीक है, तो तीन हम तीन इसके जो हमने चल दिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो तीन ही पॉसिबिलिटी हमें यहाँ पर दिखाई देती है, तीन ही हम एक्शन ले सकते हैं यहाँ पर। अब देखेंगे हम इसके हम एक्शन चलना स्टार्ट करते हैं। अब अगले हम लेवल पे आते हैं, तो हमने इसको किस डायरेक्शन में चला सकते हैं, इसके हमारे पास चार डायरेक्शन अवेलेबल हैं। तो इसको हम या तो लेफ्ट चला सकते हैं, या राइट चला सकते हैं, या अप चला सकते हैं, डाउन चला सकते हैं। तो जैसे ही हमने इसको कहाँ चलाया, लेफ्ट चलाया, तो क्या होगा, जैसे हम इसको लेफ्ट चलाना स्टार्ट करेंगे तो हमारा क्या होगा, ये इस साइड आ जाएगा और फोर यहाँ पर आ जाएगा, ये हमारा ब्लैंक हो जाएगा। अगर मैंने यहाँ पर बात की इसे, इसको मैंने अगर इस साइड चलाया तो हमारा सिक्स यहाँ पर आ जाएगा और ये क्या हो जाएगा, ब्लैंक हो जाएगा। अगर इसको मैंने अप चलाया तो टू हमारा यहाँ पर आ जाएगा और ये क्या होगा, ब्लैंक हो जाएगा। अगर मैंने डाउन चलाया तो फाइव मेरा यहाँ आ जाएगा और ये क्या होगा, ब्लैंक हो जाएगा। तो हमने इसमें चार देख ली। लेकिन अगर हम देखते हैं कि अगर मैं इसको राइट साइड में चलाता हूँ तो मेरा फोर यहाँ पर जो ब्लैंक हो जाएगा। ठीक है, अब ब्लैंक हो जाएगा तो क्या होगा, अब इसमें हम देखें कि ये जो हमारी कैलकुलेशन बनी और ये हमारी स्टार्ट स्टेट, तो ये स्टार्ट स्टेट में ही पहुंच गया। इस कंडीशन को हम, इस कंडीशन को अगर हम देखते हैं तो अगर हम इस पाथ को चूज करेंगे तो क्या होगी, हमारी प्रॉब्लम दिखाई देगी लूपिंग की, हमारे यहाँ पर लूप बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो क्या होंगे, इसको हम इग्नोर कर देंगे। तो हमारे पास तीन पॉसिबिलिटी हमें दिखाई देती हैं। ठीक है, तीन पॉसिबिलिटी में हमने देखा कि हमने इसको या तो इस साइड चलाया, राइट साइड, या उसको अप चलाया या डाउन चलाया, हमारे पास अलग अलग पोजीशन आ गई। अब हम देखेंगे अब हम इसको कहाँ चला सकते हैं। अब हमारे पास यहाँ पर जो पॉसिबिलिटी दिखाई देती हैं वो पॉसिबिलिटी दिखाई देती हैं ये। तो सबसे पहले हमने इसको देखा, इसको मूव कराया हमने किस डायरेक्शन में, इसको हमने यहाँ पर मूव कराया। अब अप डायरेक्शन में मूव करा सकते हैं, तो थ्री हमारा अप डायरेक्शन मूव कराया तो वन टू फोर सिक्स और थ्री हमारा यहाँ पर आ गया। उसके बाद में सेवन फाइव एट। अब हमने देखा इसे डाउन डायरेक्शन में हमने मूव कराया, डाउन डायरेक्शन में हम जिस इसको जैसे ही मूव कराएंगे तो क्या होगा हमारा one two three four six eight seven five zero, यहाँ पे ब्लैंक रहेगा। अब तीसरी हमारी कंडीशन आती है, तीसरे हम कैसा, हमारे पास ऑप्शन यहाँ पर इसमें इस साइड हम नहीं चला सकते इसको, क्योंकि इस साइड कुछ है ही नहीं, और दूसरी साइड होगा हमारा, इस साइड हम इसलिए नहीं चला सकते बिकॉज ऑफ हमारी यही स्टेट दोबारा आ जाएगी, मतलब लूप बन जाएगा हमारा। तो हमारे पास दो पॉसिबल आ गई। अब इसकी देखते हैं हम, इसकी क्या क्या पॉसिबल स्टेट हमारी दिखाई दे सकती हैं। तो इसकी हम बात करते हैं, तो इसको हम कहाँ चला सकते हैं जो हमारे पास ये है, तो हमारे पास यहाँ पर जीरो दिखाई देता, हाँ यहाँ पर ब्लैंक दिखाई देता है, तो इस ब्लैंक को हम या तो इधर चला सकते हैं या इस साइड चला सकते हैं, राइट साइड, या डाउन चला सकते हैं। जैसे ही हम डाउन चलाएंगे तो लूपिंग, लूपिंग की प्रॉब्लम दिखाई देगी, तो हम इसको नहीं आप इसे चला नहीं सकते, ठीक है। और इस साइड लेके जाते हैं तो वन ही हमारा यहाँ पर आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा वन थ्री और four two six eight five और सेवन, ये हमारे आ गया। अब नेक्स्ट हम देखते हैं, हमने इसको फिर मूव मूव कराया, हमने इसको अब चलाते हैं हम इस साइड, तो क्या होगा one three four two six seven five eight, ये हमारा आ गया। अब हम इसकी जो पॉसिबिलिटी थी वो खत्म हो गई। अब इसकी पॉसिबिलिटी की बात करते हैं, इसको हम कहाँ का मूव कर सकते हैं। तो इसको मूव करने के लिए हमने देखा, इसको मूव करने का हमारे पास आता है कि हमारे पास ये जीरो है, डाउन नहीं जा सकते, अप जाएंगे तो लूप होगा, लूपिंग होगी, ठीक है। तो या तो हम लेफ्ट जा सकते हैं या राइट जा सकते हैं। तो हमने देखा कि हम कहाँ जा सकते हैं, one two three four five six five six. अब हम एक साइड हम क्या करेंगे, यहाँ पर जा सकते हैं हम, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा सेवन और एट, और एक पॉसिबिलिटी हमें दिखाई देती है वो हमारी लेके जाती है हमें राइट साइड, तो one two three four five six seven. अब जैसे ही हम इसको राइट साइड मूव कराएंगे तो ये हमारे इस साइड मूव होगा, तो हमारा एट यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर ये ब्लैंक हो जाएगा। अब देखो हम, अब ये हमने क्या ले ली, हमारी ये गोल स्टेट है, ये हमें गोल स्टेट हमने अचीव कर ली, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हम वन अपनी पोजीशन पे two three four five six seven eight, तो ये हमारी पॉसिबिलिटी हो गई अलग अलग। तो इस टाइप से इनको सबको हम अपने अलग चाल चलेंगे, सबकी अलग अलग जो हमारी ऑप्शन होंगे उसको हम आगे लेके चलेंगे, अलग अलग लेवल में हम जाएंगे। तो इस टाइप से हम इसको सॉल्व करेंगे ब्लाइंड सर्च मेथड के थ्रू। तो हमने इसको सॉल्व किया तो हमारे इसमें कॉस्ट कितनी आई, हमने देखा थी कितनी कॉस्ट है हमारी, वन पर मूव। तो जब वन पर मूव हमने कॉस्ट देखी थी, हमारी कॉस्ट वन, वन पर मूव थी, तो वन पर मूव में हमने इसकी कॉस्ट देखी कितनी आई हमारी। यहाँ पर हमने इसको फर्स्ट टाइम मूव कराया, यहाँ पर इसको पहली बार मूव कराया, यहाँ पर हमारी एक कॉस्ट गई, यहाँ पर इसको हमने दोबारा फिर मूव कराया है, इसके थ्रू हम लेके आए, ये हमारा पाथ, यहाँ से हमने गोल अचीव किया है, तो यहाँ पर हमारी एक कॉस्ट गई और अगली हमारी एक कॉस्ट यहाँ पर गई। तो यहाँ पर हमारी टोटल कॉस्ट कितनी आई, टोटल पाथ कॉस्ट आती है हमारी three, that is our answer. तो हमने देखा इसमें हमने थ्री कॉस्ट में इस चीज को हमने अचीव, जो ब्लाइंड सर्च प्रॉब्लम, जो हमारी 8 puzzle problem थी उसको हमने सॉल्व कर दिया। तो ये हमारी 8 puzzle problem with blind search या विदाउट Heuristic मेथड, ये था हमारा। अब हम नेक्स्ट मेथड देखेंगे, इसी में हमें अब इसमें देखते हैं हम।
अगला मेथड आएगा हमारा heuristic method. Heuristic method apply करेंगे तो क्या करेंगे हम, Heuristic मेथड में जब हम अप्लाई, अप्लाई करेंगे, एक मिनट, अब 8 puzzle problem देखते हैं हम। 8 puzzle problem हमारी आती है Heuristic मेथड, मतलब विदाउट ब्लाइंड सर्च। तो Heuristic मेथड यहाँ पर अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर हम भी, हमने इस चीज़ को वही स्टेप फॉलो करेंगे, यहाँ पर स्टेप में कोई चेंजिंग नहीं होगी। तो जैसे हम इस, इस स्टेप को फॉलो किए तो अब यहाँ पर देखेंगे हमारा कि गोल स्टेट से इसको मैच करेंगे कि कितनी हम निगेटिव पोजीशन में है, मतलब कितने जो हमारे ब्लॉक हैं वो क्या है, जो गोल के अकॉर्डिंग नहीं है। तो हमने देखा कि 1 2 3 अपनी पोजीशन पर ठीक है, हम यहाँ पर देखा 1 2 3 सही पोजीशन पर रखा हुआ है, यहाँ पर 4 अपनी पोजीशन पर सही है, 4 अपनी पोजीशन पर ठीक है, 6 अपनी पोजीशन पर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, 7 अपनी पोजीशन पे है, ठीक है, 5 और 8 अपनी पोजीशन पर नहीं है। हमारा ये अपनी पोजीशन पर नहीं है, ये अपनी पोजीशन पर नहीं है, और इसके अलावा जो हमारा ये है अपनी पोजीशन पर नहीं है, मतलब 5 और 8 अपनी पोजीशन पर नहीं है, ठीक है। तो हम यहाँ पर देखा तो इसके हमारे कितने पॉसिबिलिटी हो गए हमारे यहाँ पर दिखाई देते हैं कि टोटल हो गए हमारे 2। तो हमारे क्या हैं, जो हमारे गोल है वो मैच नहीं करते, तो जो नंबर ऑफ ब्लॉक हैं वो अपने स्टेट के अकॉर्डिंग यहाँ पर नहीं रखे हुए हैं। तो हम देखेंगे इसमें कितने आए, इसमें दिखाई देंगे हमारे क्या है, 1 अपनी अलग पोजीशन पे है, 5 अलग है, 8 अलग है, मतलब यहाँ से 2 या 2 से ज़्यादा हो गए। तो हम इस साइड चलेंगे ही नहीं, इस साइड हम आगे अपना कोई भी ऑप्शन फुल ही नहीं करेंगे। तो यहाँ पर भी हमने देखा, हमने देखा 7 हमारा गलत है, 4 से गलत है, 5 गलत है, 8, तो यहाँ पर 4 हो गए, यहाँ पर तो बिल्कुल नहीं चलेंगे हम। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जहाँ हमारे पॉसिबिलिटी दिखाई देगी कि जो पॉसिबल स्टेट होंगे हमारे, हम क्या क्या देखते हैं कि हमें, हमें, हमें रिक्वायरमेंट क्या है, तो हमारे जो, हमारे जो ब्लॉक हैं वो रॉन्ग ब्लॉक जो है वो हमारे नंबर ऑफ ब्लॉक कम से कम होने चाहिए, जो मिनिमम जाएँगे उस साइड हम सोचेंगे कि हम उधर प्रॉब्लम सॉल्विंग की तरफ जा रहे हैं। तो हम इसको जब इस साइड चलेंगे तो क्या होगा, अब देखो हमारे यहाँ पे 5 हमारे किसमें आ गया, 5 हमारा अपनी जगह नहीं है, 5 हमारा रॉन्ग है पोजीशन पर है, और 8 हमारा रॉन्ग पोजीशन पर है। तो 8 और 5 दोनों हमारे रॉन्ग पोजीशन पर है, तो यहाँ पर हमारी 2 हो गई, 4 6 अपनी जगह है। अब हम देखो अगर हम इसको राइट साइड चलते हैं तो लेफ्ट साइड चलते हैं तो 4 हमारा रॉन्ग पोजीशन पर जाएगा, नहीं चलेंगे हम। इधर चलते हैं तो 6 हमारा रॉन्ग पोजीशन पर जाएगा। अगर इसे ऊपर चलते हैं अप साइड जाते हैं तो 2 हमारा रॉन्ग पोजीशन पर आ जाएगा, नहीं चल सकते हम। तो अगर हम नीचे की तरफ सब चलते हैं तो क्या होगा, 5 हमारा सही पोजीशन पर जाता है। तो हम इसको सबसे पहले अप्लाई करेंगे कि हमने देखा 1 2 3 और इसके अलावा 4 6 7 8। तो हमने इसको इस साइड मूव कराया कि जो हमारा मूव हुआ 5 यहाँ पर मूव हो गया और ब्लैंक हमारा यहाँ पर मूव हो गया। तो हम देखेंगे अब हमारी पॉसिबिलिटी कितनी है, अब हमारी 1 2 3 4 5 6 1, मतलब यहाँ पर जो हमारा रॉन्ग ब्लॉक है, जो रॉन्ग स्टेट में जो ब्लॉक है वो 1 है, मतलब इधर जो जा रहे हैं हम पॉसिबल स्टेट हमारा सही आ रहा है।
अगर हम इसको इस साइड चलते हैं तो पॉसिबल नहीं है, इस साइड चलते हैं तो पॉसिबल नहीं, तो हमारा यही बेस्ट मेथड दिखाई दिया। अब इसके बाद में इसको हम जब आगे चलेंगे, दोबारा हम इसको आगे चलना स्टार्ट किए तो हम देखेंगे इसको कहाँ चल सकते हैं, सेवन साइड। लेकिन सेवन साइड जैसे करेंगे तो सेवन भी क्या होगा, अपनी रॉन्ग पोजीशन पर आ जाएगा, मतलब हमारे टोटल ऑफ रॉन्ग ब्लॉक हमारे दो हो जाएंगे यहाँ पर। हम उस साइड को अप्लाई नहीं करेंगे। अब चलेंगे तब भी यही होगा, डाउन हम जा नहीं सकते तो राइट पोजीशन पर हम आते हैं। जैसे हम राइट पे आएंगे तो one two three four five.